पुराने लोग जो थे ये सब चीज़ें बताते थे, वो चले गए हैं, लेकिन हम लोग पुराने लोगों की बातों को बहुत ध्यान से सुनते थे, तो हमें अभी भी याद हैं। तो हम भी ये वीडियो बना दे रहे हैं, जिनको समझना होगा वो समझेंगे, पुरानी बातें जीवित रहेंगी और आप लोगों को भी बहुत इससे राहत मिलेगी, आप लोग का भी जीवन आसान हो जाएगा। मानना है तो माने इसको, मानने से आपको फ़ायदा है। नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी मंगलवार के दिन क्या-क्या चीज़ें निषिद्ध होती हैं, घर गृहस्थी वालों को क्या-क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए। इससे पहले एक वीडियो डाली हूँ गुरुवार के दिन क्या-क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए, जो कि करने से धन की हानि होती है। धन की हानि कई प्रकार से होती है। धन की हानि चोरी से होता है, स्वास्थ्य खराब होने से जो दवाइयों पर पैसा लगता है उससे होता है, उधारी दे दो तो नहीं मिलता उससे, ये सब प्रकार से धन की हानि होती है। आप कोई चीज़ खरीदने के लिए एडवांस में पैसा दिए, बाद में पता चला वो दूसरा कोई चीज़ उसको ज़मीन हो घर हो पहले से कोई ले चुका है, आपको नहीं मिला, तो इसमें धन हानि होती है। बहुत सारी चीज़ें ऐसे होती हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि मंगलवार के दिन कौन से ऐसे ऐसे निषिद्ध कार्य हैं जो घर गृहस्थ वालों को नहीं करने चाहिए, क्योंकि घर गृहस्थ वालों को ही सारे नियम विधि कानून सारे जो उपाय व्रत त्योहार वो सब घर गृहस्थ वाले ही करते हैं और वही गलत कार्य करने से वो परेशान रहते हैं। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें। आपको आज बताऊंगी कि आप ऐसे क्या-क्या गलत चीज़ें वो जो मैं बोलूँगी कि आप वो करते हैं क्या, अगर वो करते होंगे तो आगे से ना करें। और जो भी कुछ परेशानियां आपके यहाँ अगर आती हैं, अगर वो कार्य कर रहे हो तो आपको ऐसा महसूस होता होगा, उसको बंद करने पर सभी कुछ ठीक हो जाएगा। तो ध्यान से सुने कि बहुत सारे लोग जानते भी हैं, किसी को घर वालों को मना करेंगे तो मानते नहीं हैं, तो जानना और मानना दोनों चाहिए। सबसे पहले मंगलवार के दिन, वैसे दिन विशेष जो सात दिन होते हैं उसमें मंगलवार का ही मैं बता रही हूँ, बाकी चीज़ों को पहले बताई हूँ या आगे और वीडियो दे दूँगी। मंगलवार के दिन औरत हो या आदमी हो, क्योंकि औरतें भी बाल कटाती हैं, आदमी लोग बाल न कटाएं, दाढ़ी न बनवाएं, औरत या आदमी नाखून न काटें। कहावत भी है कि मंगल छुरा बेफई तेल नहीं होता लक्ष्मी से मेल, यानी जो मंगलवार के छुरा, यानी कहावत है गांव का, छुरा यानी जिससे बाल काटते हैं किसी भी चीज़ से, कैंची से, छुरा से। और जो बेहफई यानी बृहस्पतिवार को सरसों का तेल लगाते हैं या इस्तेमाल करते हैं, वो लक्ष्मी से उनका मिलन मेल कभी नहीं होता है, या होता है लक्ष्मी सुप्रभाव से आती भी हैं तो चली जाती हैं। तो उसका ध्यान रखें कि मंगलवार के दिन दाढ़ी बाल नाखून न काटें। आपको मैं बता रही हूँ मंगलवार के दिन निषिद्ध कार्य क्या-क्या नहीं करना चाहिए। मंगलवार के दिन जो भी सुहागन स्त्री हैं उनको विशेष श्रृंगार नहीं करना चाहिए। विशेष श्रृंगार यानी मेहंदी लगाना, पाँव रंगना, नई चूड़ी पहनना, और बाल खोल के कंघी करके फिर से बाल चोटी वगैरह करना, ये सभी चीज़ें विशेष श्रृंगार में आता है। जैसे कि मान लीजिए आपको, जैसे अब फिर आप लोग पूछोगे कि क्या कोई पर्व है, विवाह है, तब भी ना करें, तब कर सकते हैं। जैसे विवाह पड़ा है, जैसे मान लीजिए कल शादी है, तो मेहंदी तो एक दिन पहले लगती है, मेहंदी लगा लो, चूड़ी पहन लो, पाँव रंग लो, या पर्व है और त्यौहार है तो उस दिन नहीं मना है। कभी-कभी क्या है कि हर बार मंगलवार को ही चूड़ी पहनना, उतारना, जूड़ा खोल के कंघी करना, पाँव भरना, मेहंदी लगाना, ये सब चीज़ें विशेष श्रृंगार में आता है। इनको मंगलवार के दिन सुहागन औरतें नहीं करती। इसका भी कहावत बताई हूँ, जैसे हमारे पुरनिया बताते हैं कि मंगलवार को न खोले जूड़ा, हाथ फैला के न पहने चूड़ा। चूड़ा यानी चूड़ी, जूड़ा यानी बाल, बाल खोलना, ये मंगलवार के दिन नहीं करना चाहिए। विशेष कहीं आपको आना हुआ, जाना हुआ, बहुत सारी महिलाएं बोलती हैं हमको रोज़ ऑफिस जाना रहता है, तो कोई बात नहीं है, ऑफिस जाना तो कंघी करना रहता है, ऐसे ही ऊपर से कंघी करके आप रबड़ लगा सकती हैं, कुछ भी कर सकती हैं, जिनको करना है वो कर सकता है। मंगलवार के दिन जैसे कि अभी तो अ, किसी के यहाँ मिट्टी का चूल्हा होगा नहीं, कभी गांव में होगा तो अलग बात है। हमारी दादी लोग बताती थी कि मंगलवार के दिन, जैसे मान लीजिए किसी को गांव में बोलना पड़ता था कि चूल्हा हमारा ख़राब हो गया है, हम बदलेंगे तो चूल्हा बना दो, तो मंगलवार के दिन मिट्टी का चूल्हा बनाना शुरू नहीं करते थे। मान लीजिए चूल्हा बन गया है, किसी भी दिन चूल्हा बन गया है, तो मंगलवार के दिन चूल्हा में आग नहीं जलाते थे, यानी उद्घाटन नहीं करते थे। तो अब क्या है, अब गैस आ गया है, तो जब भी आप गैस चूल्हा खरीदें तो ध्यान रखें वो भी चूल्हा ही है और उसी से उसी पर भोजन बन के पूरे परिवार को ऊर्जा मिलती है। तो मंगलवार के दिन जैसे मान लीजिए आपको गैस चूल्हा खरीदना है, कोई पर्व है, त्यौहार है, कुछ भी है, ऐसे ही खरीदना है, बदलना है, तो मंगलवार के दिन न बदलें। नया चूल्हा सोमवार, बुधवार, शुक्रवार किसी दिन भी लाएं तो उसको उसी दिन मतलब जलाएं। मंगलवार के दिन मान लो पहले से पड़ा हुआ है तो मंगलवार के दिन चूल्हा नहीं जलाना चाहिए। जैसे पहले कुआं, तालाब, बावड़ी, पोखर, ये सब जब खुदाई होता था तो मंगलवार के दिन जलाशयों का, यानी जिससे जल निकलता है, इनकी खुदाई नहीं करना चाहिए। आज क्या है, हैंड पंप, समरसेबुल, ये सब चीज़ें जो यंत्र है, पंपी सेट, ट्यूबवेल जो भी है, तो इनका जो खुदाई का शुरुआत करना होता है, जैसे कि पूजन करना होता है और खुदाई शुरू करना होता है, तो ध्यान दें कभी भी आप अपने घर में जो भी पंप वगैरह लगवाएं तो मंगलवार के दिन खुदाई ना करें। मंगल जी पृथ्वी भूमि के पुत्र हैं, इस दिन माँ धरती मैया का सम्मान करना चाहिए, खुदाई नहीं करना चाहिए किसी भी जलाशयों का, ध्यान रखें। उसी प्रकार से कोई भी पेड़ पौधा जैसे आपको लगाना है गमला में या ज़मीन में कहीं भी, तो मंगलवार के दिन कोई भी पेड़ पौधा लगाओगे, तमाम लोग पूछते हैं तुलसी लगा लें क्या, कुछ लगा लें क्या, तो नहीं, मंगलवार के दिन बिना खोदे तो आप लगा भी नहीं सकते, तो मंगलवार के दिन कोई पेड़ पौधा न लगाएं। उसी प्रकार से कोई मान लीजिए आप कहीं ज़मीन खरीदे या आपके ज़मीन में हरा भरा कोई पेड़ है, पौधा है, कुछ भी है, वहाँ घर बनाना है या खेत बनाना है, तो कोई भी पेड़ पौधा, बड़ा वृक्ष जो भी हो, मंगलवार के दिन काटना भी नहीं चाहिए और किसी दिन विशेषकर रविवार के दिन कटवा सकते हैं। बहुत सारे लोग अभी भी घड़े का पानी पीते हैं, फ्रिज के पानी से उनको गठिया और तमाम चीज़ें हो जाती हैं, तो नहीं उनको सूट करता, तो घड़े का पानी पीते हैं। उनको पता भी है कि मंगलवार के दिन घड़ा न तो लाएं और न तो उसको अवासना, अवासना यानी पहली बार जिसमें पानी भरते हैं, नहीं करना चाहिए। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। इन्हीं सब चीज़ों को, नियम को निभाने से घर में सुख शांति समृद्धि रहती है और सभी स्वस्थ रहते हैं। उसी प्रकार से किसी नए जगह, मान लीजिए आप अपने गांव से परदेश में गए, विदेश में गए, तो जाहिर है आसपास के लोगों से एक आध हफ्ते दस दिन में अपना सब सेटलमेंट करके आदमी मिलने जाता है, परिचय करता है आस पड़ोस में कि हम आस पड़ोसी हैं, इनसे परिचय कर लो, इनसे बात व्यवहार कर लो। तो जब भी उनके यहाँ जाना हो नए जगह, तो ध्यान रखें कि मंगलवार के दिन न जाएं। मंगलवार के दिन जाने से क्या होता है, आप जैसे हम सब चीज़ें बता रहे हो तो आप बोलेंगे इससे क्या होता है। मंगलवार के दिन जाने से ये होता है कि कुछ ही दिनों में उनसे मनमुटाव हो जाएगा, अनावश्यक लड़ाई झगड़ा हो जाएगा, उनसे संबंध विच्छेद हो जाएगा। इसीलिए कहा जाता है कि मंगलवार के दिन ये चीज़ें न करें। जैसे चारपाई के लिए बोली तो चारपाई मंगलवार के दिन बनवाओ तो उसमें कोई सुख शांति से नहीं रह सकता, बीमार होता है आदमी, इसीलिए इन सब चीज़ों को मना किया जाता है। कहीं भी मंगलवार के दिन पहली बार कहीं न जाएं। जैसे बेटे के लिए लड़की देखने जाना है या लड़की के लिए लड़का देखने जाना है तो नई जगह है, ध्यान रखें कि मंगलवार न रहे, मंगलवार के दिन न जाएं। उसी प्रकार से मंगलवार के दिन उत्तर दिशा की यात्रा भी नहीं करना चाहिए। इसमें भी कहावत है कि मंगल बुध उत्तर दिशकालु, यानी मंगल और बुध दोनों दिन उत्तर की यात्रा निषिद्ध है, नहीं करना चाहिए। अगर उत्तर की यात्रा मंगल और बुध के दिन करते हैं तो जो व्यक्ति जाता है वहाँ उस स्थान पर उत्तर में रहता है वो बीमार पड़ जाता है, अपने साथ साथ उन लोगों को भी परेशान करता है जिनके यहाँ गए हैं। विशेषकर लड़कियाँ, दुल्हनें कभी भी मंगलवार के दिन उत्तर की यात्रा न करें। तो अब मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आप पहले गलतियाँ करते थे तो अब ना करें। उसी प्रकार से जब बेटी का विवाह हो तो मान लीजिए सोमवार को विवाह हुआ, मंगलवार के दिन विदाई हुई, तो बेटी क्या है नए घर में जाएगी।
तो ध्यान रखें कि मंगलवार के दिन बेटी का विदाई न करें। जैसे गुरुवार के दिन नहीं करते हैं वैसे ही अब आजीवन नहीं करते। मान लीजिए किसी का विवाह बुधवार को हुआ तो गुरुवार के दिन कन्या को रोक लेते हैं और दूल्हा रहेगा, दो चार जन उनके परिवार के भी रहेंगे, बाकी लोग चले जाते हैं, तो शुक्रवार को विदाई होती है। उसी प्रकार से अगर मंगलवार पड़ता है विदाई के दिन तो बाकी सभी को जाने दो, दूल्हे को रख लो, दूल्हे के भाई को, उनके माता पिता, दो चार जन रिश्तेदार रहते हैं, उनका एक दिन सेवा सत्कार और कर लो। बेटी को कभी भी विवाह के बाद मंगलवार के दिन न भेजो ससुराल, नहीं तो वहाँ भी, वहाँ पर जाके कुछ दिनों में ही लड़ाई झगड़ा, अशांति, मतभेद, ये सब चीज़ें होने लगती हैं। तो अब से ध्यान रखना, बेटी के आपके विवाह होगा तो मंगलवार के दिन विदाई न करना। उसी प्रकार से जो बैगन होता है जिसका हम भुर्ता बनाते हैं, तो ध्यान रखें, वैसे तो रविवार के दिन भी नहीं भूना जाता है, उस बैगन को मंगलवार के दिन भूनना नहीं चाहिए। कोहड़ा जो होता है, चाहे पेठा कद्दू हो या कोहड़ा सब्जी वाला हो, मंगलवार के दिन जैसे आसपास में खेत रहता है वहाँ बो देते हैं, तो मंगलवार के दिन नहीं तोड़ना चाहिए। मंगलवार के दिन उसको काटना भी नहीं चाहिए। विशेषकर संतानवती पुत्रवती जो महिलाएं हैं उनको तो कभी कद्दू काटना ही नहीं चाहिए। किसी से कटवा लें थोड़ा सा, फिर बाद में सब्जी अपना काटें। उसी प्रकार से मंगलवार के दिन जैसे पहले बच्चे छोटे-छोटे रहते थे तो सरसों को भून के उसका उपटन बना के बच्चों को मालिश किया जाता था। तो विशेष ध्यान दिया जाता था कि मंगलवार और रविवार को दिन सरसों नहीं भूनी जाती। यहाँ तक कि उसमें राई का तड़का वगैरह भी सरसों का नहीं लगाते मंगलवार के दिन विशेष। और जो राई, जैसे मान लीजिए हम लोग के यहाँ जैसे प्रयागराज में हमारे यहाँ खेती है तो सरसों वगैरह होती है, तो मंगलवार के दिन आपको मंगलवार का ही बता रही हूँ, वैसे तो गुरुवार के दिन भी रविवार के दिन भी तेल जो पिरा के निकाला जाता है वो नहीं निकालना चाहिए। राई को पिरवा के तेल नहीं निकालना चाहिए मंगलवार के दिन। जिनका मंगल कमजोर है, खराब है, वो मंगलवार के दिन आठ मंगलवार सवा मीटर सूती कपड़ा लेकर, कोरा कपड़ा और एक अनार रख लें उसमें, और श्री बजरंग बली जी के मंदिर में आठ मंगलवार सुबह नहा वहा के चंदन का टीका लगा के आठ मंगलवार बजरंग बली जी के मंदिर में जाके रख के प्रार्थना करके आएँ। आपके मंगल जो कमज़ोर हैं वो उच्च अच्छा फल देने लगेंगे। ऐसा आप करके देखें। अगर आप मंगलवार का व्रत कर रहे हैं तो भूल के भी नमक न खाएं। बहुत सारे लोग दिन भर व्रत रहते हैं, रात को खाना खा लेते हैं। भोजन करें मीठा और नमक बिल्कुल न खाएं। तो मंगलवार के दिन जो मक्खन होता है या मलाई, बहुत सारे मलाई का भी घी निकालते हैं, तो मक्खन और मलाई कभी भी मंगलवार के दिन उबाल के घी न निकालें। वैसे तो रविवार के दिन भी नहीं उबाला जाता, बहुत सारे लोग गुरुवार के दिन भी नहीं उबालते। मैं आपको मंगल के बारे में बता रही हूँ। कभी भी मक्खन और मलाई को उबाल के घी न निकालें। उसी प्रकार से कभी भी अगर आपको लोन के लिए अप्लाई करना हो या किसी से उधार लेना हो या कोई आपसे उधार मांगे, एक वीडियो भी मैं डाली हूँ, तो कभी भी मंगलवार के दिन लोन के लिए, अब जैसे आप लोन ले लिए तो कभी-कभी ऐसा होता है, ऐसी स्थिति हो जाती है कि लोग दिवालिया हो जाते हैं, लोन नहीं चुका पाते, बाद में कुर्की होती है, तमाम चीज़ें होती हैं। तो इसका ध्यान रखें कि मंगलवार के दिन अपना जो फार्म होता है लोन का उसको न भरें, न दें, किसी को उधारी न दें। उधारी आप किसी को दे दोगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। जिस व्यक्ति को बहुत प्रेम है आप उधारी दिए, वो वही व्यक्ति सबसे बड़ा दुश्मन हो जाएगा और धन भी लौटने में माथा पच्ची हो जाएगी। तो कभी भी मंगलवार के दिन उधारी न दें और न लें, लेंगे भी तो बहुत मुश्किल हो जाएगी आपको चुकाने में। आंवला फल मान लो आप ले आए, आपको अचार बनाना है, तो कभी भी आप मंगलवार के दिन आंवले को उबालें ना, कभी भी ना उबालें अचार के लिए। जो आप मुरब्बा बनाते हो, जैसे कोचते हैं मुरब्बा के लिए, तो उसको कोचाई भी ना करें आंवला को मंगलवार के दिन। जो मंगल, जैसे अभी मैं बताई कि जो मंगल जिनका कमज़ोर है, मंगल से जो पीड़ित हैं, वो मंगलवार के दिन जो आंवला का चूर्ण बाजार में मिलता है औषधियों दुकान में, उसको गीला करके जैसे उपटन होता है पूरे शरीर में लगा के नहाने से, मुंह वूह सब जगह नहाने से मंगल दोष जो होता है, मंगल की जो कमजोरी होती है वो दूर हो जाती है। अगर आप ये सब चीज़ें करते रहे हों तो आगे से ये सब चीज़ों को ना करें। आगे वीडियो में अभी एक आध वीडियो के बाद एक वीडियो आपको मैं दूंगी कि कैसे शनिवार के दिन काले कपड़े में पीपल को जो दीप दान होता है वो किस तरीके से होता है, इसका भी वीडियो आगे ज़रूर आपको दूंगी। आगे सभी पर्वों का वीडियो दूंगी। आप ऐसे ही हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।